दोस्तों, जब एक घरेलू महिला अपने अंदर की इच्छाओं को लेकर बेबाक हो जाती है तो ना जाने इस ज़माने को कौन सी मिर्ची लग जाती है। अगर एक महिला अपनी यौन इच्छाओं के बारे में खुलकर बात करना चाहती है अपनों के साथ, अपने पति के साथ, तो क्यों इस ज़माना उसके खिलाफ हो जाता है? अक्सर हम बात करते हैं फेमिनिज्म की, मगर आज के दौर में भी हम उसी भारत में जी रहे हैं जिस भारत में संभोग या सेक्स ऐसे शब्दों को सुनने के बाद क्यों लोगों के अंदर एक गलत भावना जाग उठती है। आपको भी पता है कि इसके बिना वंश तो आगे बढ़ना नहीं है। योग और भोग में बड़ा अंतर होता है, मगर ना जाने फिर भी एक मर्द और एक औरत के पहलू को अलग-अलग तरीके से क्यों देखा जाता है। आज मैं एक ऐसी कवित्री के बारे में आपसे, एक ऐसी लेखिका या कवियत्री कह सकते हैं, उनके बारे में आपसे बात करूंगा जिन्होंने अपनी इच्छाओं को बेबाकी से रखा, भले ज़माना उनके खिलाफ हुआ, मगर उन्होंने अपनी बातों को बेबाकी से रखा, अपनी यौन इच्छाओं को किताबों के माध्यम से आवाज़ दी, लोगों तक पहुंचाया, औरतों के अंदर एक कह सकते हैं कि शक्ति पैदा की अपनी इच्छाओं को मर्दों के सामने रखने के लिए, अपने पति के सामने, अपने बच्चों के सामने, अपने परिवार के सामने। मैं बात कर रहा हूं कमला दास, या आप उन्हें Kamala Surayya भी कह सकते हैं। निकल पड़ते हैं आज के सफ़र पर। मैं प्रखर श्रीवास्तव Guru Ghantal के माध्यम से आज आप लोगों को ले चलता हूं कमला दास या Kamala Surayya के जीवन सफ़र पर। दोस्तों, ये जो स्क्रीन पर खूबसूरत सी महिला नज़र आ रही हैं, यही हैं kamala daas Kamala Surayya जी। ये लिखती हैं कि आसान है एक मर्द की तलाश जो तुम्हें प्यार करे, बस तुम ईमानदार रहो कि एक औरत के रूप में तुम चाहती क्या हो, उसे सब सौंप दो, वो सब जो तुम्हें औरत बनाती है। बड़े बालों की खुशबू, स्तनों के बीच की कस्तूरी और तुम्हारी वह सब स्त्री भूख। आप बेबाकी देख रहे हैं इनके शब्दों में, और ये शब्द आज के नहीं लिखे हुए हैं, उस दौर के लिखे हुए हैं जिस दौर में औरतों को कुछ भी करना हमारे देश में अलाउ नहीं था। उस दौर में इन्होंने बेबाकी के साथ अपनी इच्छाएं इनको आवाज़ दी। दोस्तों, इनका जन्म 31 मार्च सन 1934 को केरल के मालाबार में हुआ। अपने चाचा नालपट नारायण मेनन, जो कि एक प्रमुख लेखक थे, उनसे ये प्रभावित होकर बहुत ही कम उम्र में इन्होंने कविताएं लिखना शुरू कर दिया था। कहा जाता है कि करीब छः साल की उम्र में इन्होंने अपनी पहली कविता लिख दी थी। और भारतीय अंग्रेज कविता की मार्गदर्शिका कमला दास अंग्रेजी में लिखने वाली पहली भारतीय महिला थी। और ये एक ऐसी कवियत्री थी जिन्होंने अपनी कविताओं में मुख्य रूप से भारतीय महिलाओं के अनुभव और उनकी यौन इच्छाओं के बारे में विस्तार में वर्णन किया। माधवी कुट्टी के उपनाम से विख्यात कवयित्री कमला दास मलयालम में लघु कथा की सबसे प्रमुख लेखकों में से एक मानी जाती हैं। और आप लोग बिलीव करेंगे, सन उन्नीस सौ चौरासी के लिटरेचर नोबेल प्राइज़ के लिए कमला दास जी नॉमिनेट भी हुई थी। वैसे तो उन्होंने ज़िंदगी में कई पुरस्कार जीते, मगर आप सोच सकते हैं कि उनकी शब्दों में कुछ तो जादू होगा कि विश्व ने उन्हें पहचाना। द हाईएस्ट कह सकते हैं लिटरेचर अवार्ड जो नोबेल प्राइज़ में दिया जाता है, उसकी जूरी ने उन्हें पहचाना। और दोस्तों, ये जो स्क्रीन पर आप लोगों के नज़र आ रखा गया my story, ये कमला दास जी की ऑटोबायोग्राफी थी और ये जैसे ही मार्केट में आई तहलका मच गया, बवाल हो गया, क्योंकि जिस बेबाकी के साथ इन्होंने अपनी इच्छाएं, एक भारतीय महिला की इच्छा अपने पति से, अपने आप से, यौन इच्छाओं को इन्होंने जिस बेबाकी से अपनी किताबों में उतारा, उस वक्त के दौर के मर्द भड़क उठे, उन्होंने मोर्चा खोल लिया इनके खिलाफ। मगर फिर भी ये पीछे नहीं हटी और इन्होंने अपने लिखने को कभी बंद नहीं रखा। जब ये मात्र पंद्रह वर्ष की आयु की थी तो इनकी शादी रिजर्व बैंक के एक अधिकारी माधव दास से हो गया और उनके तीन बच्चे थे। ये जो आपको स्क्रीन पर नजर आ रहे हैं ये इनके सबसे छोटे बेटे हैं, ठीक है, इनके तीन बेटे थे।
इनके जो छोटे बेटे हैं, जिनकी तस्वीर अभी आप लोगों ने देखी, उनका नाम है जयसूर्या दास। वो अपनी माँ के बारे में कहते हैं कि मेरी माँ एक सामान्य इंसान थी, अक्सर साड़ी पहनती थी, कभी-कभी वो लुंगी भी पहना करती थी। उनको आभूषण पहनने का बहुत शौक था। वे अपने हाथ में छत्तीस चूड़ियाँ पहनती थीं, अट्ठारह दाहिने हाथ में, अट्ठारह बाएँ हाथ में। काफ़ी भावना प्रधान महिला थी। दिन में दो बार नहाती थी और परफ्यूम की जगह अपनी पानी की बाल्टी में इत्र डाला करती थी। मतलब कि हर चीज़ को लेकर बेबाक थी, जैसा कि उन्होंने बताया, भावना प्रधान महिला थी। और इनके बड़े बेटे हैं, वो बताते हैं कि जिनका नाम माधव नलपत था, वो कहते हैं कि एक बार जब मैं बारह तेरह साल का था तो मैंने अपनी माँ से कहा कि मुझे सिगरेट पीना चाहता हूँ। माँ ने तुरंत एक सिगरेट का पैकेट मुझे पकड़ा दिया। मैंने उस समय तो चार पाँच सिगरेट पी ली, लेकिन इसके बाद मैंने पूरी ज़िंदगी कभी सिगरेट को हाथ तक नहीं लगाया। अगर मेरी माँ कहती कि सिगरेट पीना बुरी बात है तो मुझमें उसे चोरी छिपे पीने की इच्छा जागती और हो सकता था कि मुझे उसकी लत लग जाती। लेकिन मेरी माँ ने मुझसे स्पष्ट कहा कि सिगरेट पीने का तुम भी अनुभव करो और अगर ठीक लगे तो तुम इसे पीना जारी रखो। और दोस्तों, जब ये अपनी ऑटोबायोग्राफी my story लिख रही थी तो इन्होंने मीडिया को एक बात बहुत अच्छी बताई थी कि एक आत्मकथा लिखना बड़ा मुश्किल होता है। ये कहती हैं कि मैं सबसे पहले अपने कपड़े और गहने उतार कर रख दूंगी, फिर मेरी इच्छा है कि मैं इसे इस हल्की भूरी त्वचा के छिलके उतार कर रख दूं और फिर अपनी अस्थियों को चकनाचूर कर डालूं। आखिर में आप मेरी बेघर, अनाथ और बहुत ही सुंदर सी आत्मा को देख सकेंगे जो अस्थियों और मांस मज्जा के कहीं बहुत गहरे भीतर तक बसी हुई है। क्योंकि इनका मानना था कि आत्मकथा वो होती है जिसमें इंसान कुछ भी ना छुपाए, बिल्कुल आत्मा की तरह आत्मकथा पूरी तरह साफ हो। धीरे धीरे वक्त आगे बढ़ा, 1984 से धीरे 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 वक्त आगे बढ़ा। ये अपनी बेबाकी के लिए मशहूर होती रही, इन्होंने लिखना कभी नहीं छोड़ा। मगर कुछ कारणों की वजह से सन 1999 में अचानक इन्होंने धर्मांतरण कर इस्लाम धर्म स्वीकार कर लिया और इनका नाम kamala surayya पड़ा।
मगर इस्लाम में भी, इस्लाम की कट्टरपंथता से इनका बैर हो गया और कह सकते हैं कि अपने धर्म में ही इनका कईयों से विवाद हो गया, क्योंकि बड़ी बेबाक थी। इनको कोई भी, किसी भी तरह की ज़बरदस्ती पसंद नहीं थी। मगर जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया कि सक्सेस, हर सक्सेस की कीमत चुकानी पड़ती है। इन्होंने भी कीमत चुकाई। एक दौर ऐसा आया कि जब तीन बेटे थे, फिर भी ये बड़ा अकेला महसूस करती थी और उन्होंने एक ऐसा कदम उठाया कि ये बुर्का पहनकर एक पेशेवर गुंडे के पास गई और कहीं कि क्या तुम पैसे लेकर लोगों को ख़त्म करने का काम करते हो? तो गुंडा कहता है कि किसको ख़त्म करना है? तो Kamala Surayya कहती हैं कि मुझे, क्योंकि मैं जीवन से उकता गई हूँ, लेकिन अपने हाथों अपने को मारने की हिम्मत नहीं जुटा पाती। वो गुंडा इनकी बातों को सुनता है, बड़ा अचंभित होता है और इन्हें इनके घर तक छोड़कर आता है। फिर धीरे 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 वक्त आगे बढ़ा, लेकिन इनकी ज़िंदगी का सूनापन कम नहीं हुआ। लेखन और पेंटिंग से भी जीवन का सूनापन नहीं भर पाई। तो इन्होंने उन्नीस सौ चौरासी में एक राजनीतिक बनाकर चुनाव भी लड़ा, पर इनकी जमानत जब्त हो गई। आ, कुछ साल पहले राजधानी से प्रकाशित होने वाली एक जानी मानी लघु पत्रिका the little magazine द्वारा जब सत्तर पार कर चुकी Kamala Surayya को दक्षिण एशियाई साहित्य सम्मान से नवाजा गया, तब तक वो व्हील चेयर से बन चुकी थी। मतलब करीब जब वो सत्तर साल की हो गई, तब उन्हें एशिया के सबसे बड़े साहित्य सम्मान से नवाजा गया। इनका पूरा जीवन, इनका पूरा रचनाकर्मी जीवन आज समग्रता से देखने पर हमारे समाज की एक ऐसी मेधावी रचनाधर्मी औरत की कहानी लगती है, जो दिए गए जीवन में बदलाव की ज़रूरत पहचानती तो है, पर फिर भी कहीं वो पारंपरिक अस्तित्व के बीच ही अपनी मुक्ति खोजना चाहती है। जी हाँ दोस्तों, ये ज़रूरी है कि औरतों का भी, उनकी भावनाओं का भी खुलकर सम्मान किया जाए। अमृता प्रीतम, Kamala Surayya कुछ ऐसी ही कवयित्री हमारे देश में आई जिन्होंने अपनी भावनाओं को आवाज़ दी, जिन्होंने अपनी भावनाओं को पहचान दी और लोगों के बीच छा के रह गई।
और दोस्तों, एक अपनी आत्मकथा के बारे में एक बार इन्होंने एक रिपोर्टर से कहा था, एक रिपोर्टर ने उनसे कहा कि आपने जो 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 स्टोरी लिखी है, क्या ये स्टोरी करेक्ट है, क्या ये स्टोरी बिल्कुल रियलिटी पे बेसिस है? तो ये कहती हैं कि जो कुछ भी हम लिखते हैं उसमें एक रचनात्मक होती है, कहाँ वास्तविकता आती है और कहाँ कल्पनाशीलता, इससे आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए। यह देखना चाहिए कि वो चीज़ हमें छू रही है या नहीं, हमें इससे प्रेरणा मिल रही है या नहीं, ये हमें हिला रही है या नहीं, बाकी सब बातें बेमानी हैं। तो दोस्तों, कहते हैं ना कि शब्दों में बड़ी ताकत होती है और जब आपके एहसास शब्दों का रूप लेते हैं तो कहीं ना कहीं वो कह सकते हैं कि वो एक अनबीटेबल फोर्सेस की तरह आगे बढ़ते हैं। ऐसी कवियत्री को मैं सलाम इसलिए कहना चाहता हूँ क्योंकि सिर्फ फेमिनिज्म का झंडा गाड़ने से कुछ नहीं होगा। फेमिनिज्म एक ऐसा विषय है, मुझे एक चीज़ समझ में नहीं आती कि जो पैदा करती है, बोलना सिखाती है, चलना सिखाती है, उसको अपनी भावनाएं रखने के लिए इतना क्यों सोचना पड़ता है। मैं सल्यूट करता हूँ Kamala Surayya जी को, उनके विचारों को, जिन्होंने अपने विचारों को लोगों के समक्ष रखा, औरतों को प्रेरित किया कि वो अपनी मांग को के प्रति सजग रहें। क्योंकि भगत सिंह एक बात कहते थे, इंसान मर सकता है, उसके विचार नहीं मर सकते। तो उम्मीद है आप लोगों को मेरा ये बनाया गया वीडियो पसंद आया होगा। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कैसा लगा ज़रूर बताएं। शुक्रिया, अलविदा, गुड बाय।